ब्रिटेन और पाकिस्तान के आपस में क्लैशेस शुरू हो गए कि ब्रिटेन में एक ट्रेंड चला है गेट आउट पाकिस्तानी के नाम से। इससे पहले ये ट्रेंड तुर्की और ग्रीस में भी चल चुका है।
रोज़ाना कोई ऐसी खबर आती है जिससे ये पता चलता है कि जो बैड गवर्नेंस है वो कितनी ज़्यादा पाकिस्तान में सरायत कर चुकी है, क्रीप इन कर चुकी है। और हमें तब पता चलता है ਜਦੋਂ ਆਂਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਜਦੋਂ ਪਟਾਕਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। सो हमें तब पता चलता है कि सिचुएशन क्या है।
और अब ये एग्रीमेंट साइन हुआ है ब्रिटेन की जानिब से, ये कहा गया है कि पाकिस्तान अपनी हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा वीक इस वक्त
ये छापा मार रहे हैं, उसमें मौजूद ख़ानदान उस अजीम हस्ती का है जिसने पाकिस्तान बनने का ख्वाब देखा था। और कैसे बना था पाकिस्तान, याद होना चाहिए आप सब लोगों को कितनी कुर्बानियां थी हमारे बाप-अजदाद ने। ऐसे नहीं बना था हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान। आज़ाद वतन यानी हमारा पाकिस्तान हासिल किया जाए, जहां हर एक को आज़ादी हो, खुद मुख्तारी से जीने का हक हासिल हो। लेकिन आज नून लीग ने अल्लामा इकबाल की बहू और पोते की खुद।
तो दोस्तों आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, यहाँ पर reaction दिया जा रहा है पाकिस्तान की पब्लिक के द्वारा कि जिस तरीके से बायकॉट टर्की में चालू हुआ था पाकिस्तानियों का, बायकॉट ग्रीस में चालू हुआ था पाकिस्तानियों का, अब ब्रिटेन में हो रहा है। ब्रिटेन इंग्लैंड में पाकिस्तानी बहुत बड़े नंबर पर रहते हैं। माने ना माने आप देखें तो वहाँ पे जो पाकिस्तानी है शायद मुझे लगता है सबसे ज़्यादा अगर किसी कंट्री में रहते हैं तो ब्रिटेन में ही रहते हैं और रहते हैं, मतलब काम तो यहाँ करते हैं यूएई अरब कंट्रीज़ में, यहाँ पे नागरिकता आपको पता है कैसे मिलती है, नहीं मिलती है। तो जो ब्रिटेन में है वहाँ पे लंदन का मेयर तक पाकिस्तानी है। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, फिर वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो।
ट्रेंड चल रहा है गेट आउट पाकिस्तानी के नाम से, एग्रीमेंट भी साइन हो चुका है। किसी भी इमिग्रेटेड ऑफेंडर को वो लोग पाकिस्तान भिजवा सकते हैं। इससे पहले ये ट्रेंड जो है तुर्की में चल चुका है, ग्रीस में चल चुका है। क्या वजह लगती है आपको?
अ, इसमें जो स्पेसिफिकली अभी मैं दुबई का भी देख रहा था कि दुबई ने भी वीज़ा की जो रेश-, जो अपनी पॉलिसीज़ हैं वो चेंज कर दी हैं। 60 पाकिस्तानी थे जिनके वर्क एथिक वहाँ पर जाके ठीक नहीं थे, वो पाकिस्तानी जो थे वो पाकिस्तानिज़्म के ऊपर उतरे हुए थे और वहाँ पर जाके भी जिस तरह वो यूजुअली पाकिस्तान में ऑपरेट करते हैं उसी तरह वहीं पर जाके ऑपरेट कर रहे थे। एथिक्स उनके एथिकली जो थे कुछ करप्ट चीज़ें जिन्हें आप कहते हैं वो, वो परफॉर्म कर रहे थे। तो इसमें मैं यही कहूँगा कि देखें, अ, जब आप एक किसी मुल्क में जाते हैं तो आप सिर्फ अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं करें, आप अपने मुल्क को भी रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। तो इसलिए ज़रूरी होता है कि आप इस चीज़ को मद्देनज़र रखें कि आपका बुरा कोई छोटा सा भी बुरा स्टेप जो है वो सिर्फ आपकी रेपुटेशन को ख़राब नहीं करता, आपके मुल्क की रेपुटेशन को भी ख़राब करता है। और जहाँ तक बात है जस्टिफिकेशन की, इस गेट आउट Pakistani की, तो अगर आपके साथ ये हो रहा है कि आपको वापस भेज रहे हैं तो मेरे ख्याल से this is purely justifiable thing और होना भी इसी तरह चाहिए, क्योंकि इंसान सीखता भी इसी तरह है और ये बाकियों के लिए भी जो है ना लेसन होएगा बाकी के जो जाते हैं।
यानी कि इसमें हमारी ही गलती है जो भी ट्रेंड चलाया जा रहा है गेट आउट Pakistani.
अ, अब इसमें देखें ना कि अब कहीं ना कहीं बायसेस भी हो सकती हैं, ठीक है। अब इसकी फिर आपको थोड़ा सा डिटेल में भी जाना पड़ेगा, लेकिन, अ, सरफेस लेवल पर अगर मैं देखूँ तो जहाँ तक मेरा इस पर अब ओपिनियन है वो ये कि हमारी गलती है इसमें।
अच्छा सर, जिस तरह से हमें मुस्लिम कंट्रीज़ हों या नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हों, उनमें गेट आउट Pakistani का ट्रेंड देखने को मिल रहा है, गेट आउट INDIA का हमें ट्रेंड अभी तक कहीं नज़र नहीं आया, वाई?
अच्छा, इसमें There is a possibility कि शायद इंडियंस जो हैं उनके वर्क एथिक जाके वहाँ पे अच्छे हों। एक वजह ये भी हो सकती है, या दूसरी वजह जो हो सकती है वो ये हो सकती है कि जो आप ये कह लें कि एक मार्जिनलाइजेशन है टुवर्ड्स पाकिस्तानीज वो ज़्यादा हुआ एज़ कम्पेयर टू इंडियंस, शायद इसलिए।
क्या हम लोग इस तरह की क्या हम लोग हरकत करते हैं जो हमें हमारे लिए गेट आउट पाकिस्तान इसका ट्रेंड आम हो जाता है?
रीज़न क्लियर है कि हम लोग किसी मुल्क के साथ बना के नहीं रखते अपनी, वो ये चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो तुर्की हो, चाहे वो इंडी, इंडिया हो, उसके बाद इंग्लैंड हो। और रीज़न यही है कि हम लोग जो हमारी गवर्नमेंट्स हैं वो किसी दूसरे मुल्क के साथ बना के नहीं रखती। इख्तिलाफ़ात होते हैं रिलीजन के ऊपर भी, उसके बाद कल्चर के ऊपर भी, ट्रेडिशंस के ऊपर भी। तो रीज़न मेरे ख्याल से यही लग रही है मुझे।
अच्छा अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि क्या आपको लगता है सिर्फ रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग होने चाहिए या हम लोग आगे से कुछ अपने मुल्क को भी स्ट्रॉन्ग बनाएं कि मुख्तलिफ कंट्रीज जो हैं वो हमें खुद अप्रोच करें?
ये भी रीज़न है, लेकिन जो वहाँ पर रह रहे हैं हमारे पाकिस्तानी, उनको भी चाहिए कि इसके अंदर थोड़ा सा रोल प्ले करें अपना, वहाँ पर ऐसी कुछ चीज़ें करें जिससे हमारे जो मुल्क का जो वो जो तासुर है वो अच्छा जाए दूसरे मुल्कों के अंदर। लेकिन पाकिस्तानी वहाँ पर जाकर तो पाकिस्तान जैसे पाकिस्तान में रहते हैं वहाँ पर जाकर भी वैसे रहते हैं, जिसकी वजह से जो उनके रूल्स हैं वो उनके ख़िलाफ़ जाते हैं, उनके डिसिप्लिन के ख़िलाफ़ जाते हैं। तो और दूसरी बात ये कि अमेरिका के अंदर सलमान रुश्दी के ऊपर जो हमला हुआ है, मेरे ख्याल से इसकी भी रीज़न है कि जो पाकिस्तानी हैं उनके ऊपर अब तरह तरह की पाबंदियाँ लगाई जाएंगी और उनके ऊपर जो पाकिस्तानी हैं उनके ऊपर जो उनकी लाइफ है उसको थोड़ा सा तंग किया जाएगा, क्योंकि जो सलमान रुश्दी का हमला हुआ है जो पाक
क्यों तंग किया जाएगा? चलिए यूएस तो एक नॉन मुस्लिम कंट्री है ना, तुर्की में भी ये ट्रेंड आम हुआ था, तो पाकिस्तानियों को क्यों टारगेट किया जा रहा है? हम लोग की हम लोग मतलब इस तरह का क्या हम लोग वहाँ बाहर के ममालिक में जाके क्या करते हैं, क्या हम लोग की हरकतें होती हैं जो हमें कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता?
मैंने आपको रीज़न बताई है कि सिंपल रीज़न यही है कि पाकिस्तान के अंदर, आप पाकिस्तान के अंदर आप देख लें, पाकिस्तान के अंदर एक दूसरे को हम लोग लड़ते हैं, एक दूसरे के खिलाफात करते हैं, तो अगर दूसरे मुल्कों में जाके हम ये हरकतें करेंगे तो फिर पाकिस्तान का जो इमेज है वो ख़राब होगा।
मोस्टली हमारे अपने जो आ, लोग हैं पाकिस्तानी, उनके अपना बिहेवियर कुछ इस तरीके से होता है जो कि नापसंदीदा होता है और उसके अंदर जो है वो ऐसी हरकतें करते हैं जो कि नॉर्मल मुहज़्ज़ब मुआशरे में नहीं होनी चाहिए। तो उसकी वजह से एक तो नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है।
आपको इसमें उनकी कोई क्वालिटी नहीं नहीं नज़र आती कि इंडिया जो है वो बेटर पॉलिसीज़ देता है, बेटर तरीके से काम करता है और वहाँ पर as a leading role play करता है, इतनी काबिलियत है उनमें, आप ये चीज़ नहीं मानते?
आ, नहीं नहीं, मैं आपको बिल्कुल ये नहीं कह रहा। मैं ये आपसे जिक्र पहले ये कह रहा था कि हो सकता है कि इंडियंस बेहतर परफॉर्म कर रहे हों। फॉर एग्जांपल अब मैं यूएस का एक पढ़ रहा था कि यूएस के अंदर जितने भी यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो स्टार्टअप्स थे वो इंडियंस के थे, पाकिस्तानी उस लिस्ट में भी नहीं थे। तो जितने सी ई ओज हैं अच्छी कंपनीज़ के ऑल ओवर the world सारे इंडियंस हैं, पाकिस्तानीज नहीं हैं।
क्या वजह है कि सारे इंडियंस हैं और पाकिस्तानीज नहीं हैं?
अच्छा, इसमें दो तीन वजूहात होती हैं। एक तो लेवल ऑफ एजुकेशन, उसके बाद ये कि उनकी जो एक नर्चरिंग है वो सिस्टम में किस तरह से हो रही है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान, और उसके बाद ये कि जो शायद लेवल ऑफ इंटेलिजेंस, इस पर मैं नहीं कहता ये डिबेटेबल चीज़ है, लेकिन फिर भी हो सकता है कि लेवल ऑफ इंटेलिजेंस जो है वो इंडियंस का ज़्यादा हो।
हाँ।
अच्छा सर, आप मुझे ये बताइएगा कि ब्रिटेन की जानिब से कहा गया है पाकिस्तान अपनी हिस्ट्री में इस वक्त सबसे ज़्यादा कमज़ोर है। जो एग्रीमेंट साइन हुआ है वो पाकिस्तान के यूसुफ नसीम की जानिब से भी साइन हुआ है, इसकी प्रॉपर पिक्चर अपलोड की गई है। आप मुझे ये बताइएगा हम हम जो है वो किन चीज़ों में इस वक्त लैक करें और अगर इस वक्त हमारी जगह इंडिया होता तो उनका क्या वो रद्द-अमल होता, क्या सिचुएशन उन पर ये आ सकती थी जिस तरह से वो लोग जो है इस वक्त रोल प्ले कर रहे हैं अपना?
अच्छा, इसमें ना एक चीज़ एक चीज़ आप गौर कर लें। सबसे पहले तो ये है कि जो पाकिस्तान की कंडीशंस करंटली चल रही हैं, अब आपको शायद पता होगा कि पाकिस्तान के कुछ बॉक्सर्स गए थे कॉमनवेल्थ की इसमें गेम खेलने के लिए और वो वहाँ से उन्होंने असाइलम सीक करना शुरू कर दिया। अब आप ये देखें कि लेवल ऑफ एक एथिक क्या है जो आप जो आपके मुल्क को रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं लोग एक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। और इसके साथ अब यही चीज़ ट्रेंड आपने देखा होगा श्रीलंका में भी, तो it is it is more or less joint with के एक मुल्क के मुआशी हालात किस तरह के, ये काफ़ी ज़्यादा इस पर होता है। दूसरा ये कि पाकिस्तानी में जो मसले मसाइल हैं पाकिस्तानीज़ में, वो ये है कि पाकिस्तानी वो समझते हैं कि जिस तरह वो पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहे हैं, जो मैं इसको नहीं कहना, लेकिन एक करप्ट तरीक़ेकार से जिस जिसमें ऑपरेट करते हैं उसी तरह जाके वो बाहर भी कर लेंगे, लेकिन उस तरह नहीं होता क्योंकि हर मुल्क के एथिक्स जो हैं वो डिफरेंट होते हैं।
What about India?
अच्छा, इंडिया इंडिया का मैं आ, इंडिया में मैं नहीं कहता कि करप्शन नहीं होगी या एथिकल वो नहीं होगी, लेकिन ये हो सकता है कि जो लोग वहाँ पर जा रहे हैं शायद।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। इस वीडियो में आपने देखा किस तरीके से पाकिस्तानी बात कर रहे हैं, जिस तरीके की उनकी हरकतें रहती हैं। आपको बता दूं कि अभी ओलंपिक्स खेलने गए पाकिस्तानी इंग्लैंड में जाकर वो वहाँ गुम गए, जानबूझकर गुमे क्योंकि वो पाकिस्तान लौटना ही नहीं चाहते थे। कुछ एथलीट वो इंग्लैंड में ही अपना भविष्य देख रहे थे तो वो पकड़े गए। तो इस तरीके से बहुत सारे पाकिस्तानी वहाँ पर हैं, तो अब उनको गेट आउट पाकिस्तानी उनके लिए ट्रेंड किया जा रहा है। हालांकि टर्की में जो ये ट्रेंड चालू हुआ था उसके पीछे की वजह थी पाकिस्तानी लेबर जो पाकिस्तान से गई, एकदम से टर्की में देखा उन्होंने बीचेस में महिलाओं को, औरतों को बिकिनी में, होटल्स में छोटे कपड़ों में, तो वो क्या पागल हो गए। उन्होंने रील्स बनाना चालू कर दिया ऐसा कैमरा लेके, बस लाइव आ रहे हैं, रील्स बना रहे हैं, टिकटॉक बना रहे हैं, इस तरीके की हरकतें की। इससे हुआ क्या, जो लोकल्स थे उनकी प्राइवेसी को ऑब्वियसली आप प्राइवेसी पे अटैक कर रहे हो सीधा, तो ऐसा कई बार नोटिस किया गया, देखा कि उनकी रील्स बन रही हैं बिना परमिशन के, तो उसके बाद बहुत सारे लोकल्स का रिएक्शन आया, जिसके बाद टर्की में चालू हो गया था boycott Pakistani. Turkey Muslim country, Pakistan Muslim country. Turkey के लिए पाकिस्तानी अपनी जान छिड़कते हैं। आपको पता है भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश तीनों के मुसलमान टर्की को लेकर एक रूहानी प्यार रखते हैं। रीज़न आपको पता है खिलाफत और मुस्लिम उम्मा और फलाना ठिकाना, इस तरीके की बातें अब जो मैं रिपीट नहीं करूँगा। तो आपको क्या लगता है दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद प्लीज़ कमेंट पे अपने सुझाव दें। बायकॉट पाकिस्तान, ये इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं पाकिस्तान के लोगों की वजह से, जो कि जिसके लिए वो खुद जिम्मेदार हैं, क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ बचपन से ही उनको एक तो एजुकेशन मिला, कुछ खास नहीं मिला उनको पाकिस्तान से, केवल रिलीजन, रिलीजन भी इस तरीके का मिला कि वो।